Welcome back to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम jac board द्वारा जारी किया गया Model Question Paper के Solution को देखेंगे। ये Economics पेपर class 12 का है। इसमें कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। इस एग्ज़ाम को आपको कंप्लीट करने के लिए आपको तीन घंटे का समय दिया जाएगा और ये जो रिटन एग्ज़ाम लिया जाएगा वो अस्सी मार्क्स का लिया जाएगा और बीस मार्क्स जो रहेगा वो आपका इंटरनल में लिया जाएगा। ठीक है, इस मॉडल सेट में कुल बावन क्वेश्चन है। इसमें से एक से तीस तक आपका ऑब्जेक्टिव है। उसके बाद दो अंक का छः प्रश्न का उत्तर आपको देना है, तीन अंक का छः क्वेश्चन का आंसर देना है आपको और पाँच अंक का चार क्वेश्चन आपको इस मॉडल सेट से बनाना है। ठीक है, तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव में वो है, निम्नलिखित में से किस वक्र के संसाधनों के उत्तम विनिधान से दो वस्तुओं के अधिकतम संभावित उत्पादन संयोग को दर्शाया जाता है। तो इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें से जो सही आंसर है वो है आपका उत्पादन संभावना वक्र। दूसरा जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से किस प्रश्न का संबंध व्यष्टि अर्थशास्त्र से है। कूटों का प्रयोग करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पे चार कूट दिए गए हैं। ठीक है, बाजार में किसी वस्तु की कीमत का निर्धारण कैसे होता है, दूसरा कूट है। देश में संसाधनों का विनिधान कैसे हो, तीसरा एक फर्म का कुल निर्गत स्तर क्या है, चौथा एक देश में वस्तुओं की कीमतें क्यों बढ़ती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, एक और तीन इसमें सही है। बाजार में किसी वस्तु की कीमत का निर्धारण कैसे होता है और एक फर्म का कुल निर्गत स्तर क्या है, ये आपका सही आंसर है, सही कूट है। ठीक है, तीसरा जो क्वेश्चन है वो है, निम्न में से किस इकाई में उपयोगिता को मापा जा सकता है। तो उपयोगिता को हम रुपये में मापते हैं। ठीक है, चार नंबर जो क्वेश्चन है वो है, यदि किसी वस्तु की मांग की कीमत लोच का मान दो है तो उस वस्तु की मांग क्या होगी। तो उस वस्तु की जो मांग होगी वो पूर्णतः नहीं, सिर्फ लोचदार होगी। ठीक है, यहाँ पे जो पाँच नंबर क्वेश्चन है वो है, एक उपभोक्ता का अधिमान एकदिष्ट होता है। इस सामान्यता के आधार पर एक उपभोक्ता को दो वस्तुओं के निम्न बंडलों में से किसमें उदासीन होना होगा, किन बंडलों पर उदासीन रहना होगा। तो इसका सही उत्तर जो है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और डी में। छह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से पूरक वस्तुओं का एक उदाहरण है। तो पूरक वस्तु क्या है, कलम और स्याही। सात नंबर क्वेश्चन, सामान्यतः एक औसत उत्पाद वक्र का आकार होता है, कैसा होता है, तो उल्टे यू आकार का होता है। आठ नंबर क्वेश्चन, पैमाने का स्थिर प्रतिफल के उत्पादन फलन में यदि साधनों को दुगना वृद्धि की जाती है तो उत्पादन में वृद्धि कितनी होगी, तो दोगुना वृद्धि होगी।
नौ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्र में ए ओ एस बी सी क्षेत्रफल क्या दर्शाता है? ये जो आयत चित्र है ये क्या दर्शाता है? तो ये जो दर्शाता है वो है आपका स्थिर, कुल स्थिर लागत, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन है, पूर्ण प्रतियोगी बाजार में फर्मों की संख्या कितनी होती है? तो पूर्ण प्रतियोगी बाजार में क्या होता है, प्रतियोगिता काफ़ी होती है, इसलिए अत्यधिक फर्म की संख्या होगी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म के संतुलन की शर्त निम्न में से क्या है? पूर्ण प्रतियोगी फर्म की संतुलन की शर्त क्या है? तो इसमें क्या होगा, एम आर बराबर एम सी तथा एम सी वक्र एम आर वक्र को नीचे से काटेगी, ठीक है। बारह नंबर जो क्वेश्चन है वो है, एक फर्म द्वारा वस्तु की कीमत में दस प्रतिशत की वृद्धि करने पर उसकी पूर्ति की मात्रा पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाती है, तो वस्तु की पूर्ति कैसी होगी? तो वस्तु की जो पूर्ति होगी वो लोचदार होगी, ठीक है। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है वह है, निम्नलिखित कथन और कारण के संबंध में कौन सा विकल्प सही है? कथन है, किसी वस्तु पर इकाई कर लगाने से फर्म का पूर्ति वक्र बाईं ओर खिसक जाता है, और कारण है किसी वस्तु पर इकाई कर लगाने से फर्म का सीमांत लागत बढ़ जाता है। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, दोनों ए और आर सही है तथा आर सही, आर क्या करती है, सही व्याख्या करती है ए की, ठीक है। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन है वो है, किसी वस्तु की मांग में वृद्धि होने से संतुलन कीमत पर क्या प्रभाव पड़ता है? संतुलन कीमत पर इसका प्रभाव पड़ता है, संतुलन कीमत में वृद्धि होती है इससे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, बाजार में मांग अधिक्य की स्थिति कब उत्पन्न होती है? जब, जब क्या होता है, डी बराबर एस होता है, डी बराबर नहीं, डिमांड ज़्यादा होगा सप्लाई से, ठीक है, मांग की आधिक्य तभी होती है। सोलह नंबर जो क्वेश्चन है वह है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन, मान लिया जाए कि एक देश में दो लाख व्यक्ति रोजगार में संलग्न है तथा दस हजार व्यक्ति कार्य करने को इच्छुक हैं लेकिन उन्हें काम नहीं मिल पा रहा है, तो देश में बेरोजगारी की दर कितनी होगी? ठीक है, यहाँ पे कुछ आपको मैथमेटिक्स कैलकुलेशन है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा पाँच प्रतिशत, ठीक है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की भाषा में निवेश शब्द का क्या अभिप्राय है? अर्थशास्त्र की भाषा में तो पूंजीगत वस्तुओं के स्टॉक में वृद्धि दर्शाता है निवेश शब्द, ठीक है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, आय के चक्रीय प्रवाह के दो क्षेत्रक मॉडल कारक के प्रवाह किस दिशा में होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा परिवार से फर्म की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन है, सरकार द्वारा भुगतान की गई वृद्धा पेंशन की राशि निम्न में से किस समुच्चय का एक भाग होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वैयक्तिक आय। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से विनिमय का एक सर्वमान्य माध्यम क्या है? तो विनिमय का सर्वमान्य माध्यम आपको पता होगा मुद्रा है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, ब्याज दर में वृद्धि का मुद्रा की नकदी की मांग में क्या प्रभाव होता है? मुद्रा की नकदी मांग में ब्याज का प्रभाव होता है क्या? तो मुद्रा की नकदी मांग में कमी होती है। तेईस नंबर क्वेश्चन, अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति को बढ़ाने के लिए एक केंद्रीय बैंक द्वारा अपनाए गए निम्न उपाय है। निम्नलिखित कूटों का प्रयोग करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो फर्स्ट कूट है बैंक दर में कमी, प्रतिभूतियों की बिक्री और कोष अनुपात में कमी। तीन कूट दिए गए हैं, तो इसमें से जो सही कूट होगा वो होगा आपका ए और सी, यानी कोष अनुपात में कमी और बैंक दर में कमी। चौबीस नंबर जो क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से किस कर को कागजी कर कहा जाता है? कागजी कर कहा जाता है आपका संपत्ति कर को। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रत्यक्ष कर का एक उदाहरण कौन सा है? तो प्रत्यक्ष कर है निगम कर, ठीक है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, यदि आय में परिवर्तन से उपभोक्ता का उपयोग उपभोग व्यय अपरिवर्तित होता है तो इस स्थिति में एमपीसी का मान क्या होगा? तो एमपीसी का मान शून्य रहेगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से समग्र मांग का एक घटक नहीं है क्या? तो वित्तीय परिसंपत्तियों पर व्यय। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, कुल निर्गत में परिवर्तन तथा स्वायत्त निवेश में परिवर्तन का अनुपात क्या कहलाता है? तो गुणक कहलाता है। उनतीस नंबर जो क्वेश्चन है वह है विदेशी विनिमय दर क्या है? विदेशी विनिमय दर आपका जो है वो है देशी मुद्रा की विदेशी मुद्रा में कीमत, ठीक है। तीस नंबर जो क्वेश्चन है वो है वस्तुओं और सेवाओं के अंतर्राष्ट्रीय लेन देन के संतुलन को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है व्यापार संतुलन, ठीक है। ये था आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और इसका आंसर्स। नीचे आपके यहाँ पे कुछ दो अंकीय क्वेश्चन है, उसके बाद तीन अंकीय, उसके बाद पाँच मार्क्स का, ठीक है। तो इस तरह से आपका सिलेबस तैयार किया गया है। इसी पैटर्न में आपका एग्ज़ाम में भी पूछा जाएगा, तो आप इसको ज़रूर कंप्लीट कर लें। और भी इसके लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर जानने के लिए आप चैनल पेज को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, आपको काफ़ी मदद मिलेगी इससे। बहुत सारा क्वेश्चन आपको कराया जाएगा इस चैनल पे। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और भी इम्पोर्टेंट अपडेट के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।